हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है TUFAN DJ CHAURMA के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं आज आप लोगों को मिक्सिंग का पूरा ट्यूटोरियल बताने वाला हूँ कि आपको सॉन्ग मिक्सिंग करने के लिए कौन-कौन से एप्लीकेशंस की ज़रूरत पड़ेगी, इस एप्लीकेशंस को किस तरह से उपयोग करना है वो मैं पूरा का पूरा उसमें जानकारी आप लोगों को दे दूंगा। तो चलिए मैं आप लोगों को सबसे पहले इसका बेसिक नॉलेज दे देता हूँ कि आपको सॉन्ग मिक्सिंग करने में किस तरह का एप्लीकेशन कौन-कौन से ये यूज करने होंगे। तो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन के नाम है एफ एल स्टूडियो मोबाइल। जी हाँ दोस्तों, एफ एल स्टूडियो मोबाइल जो कि अगर आप मोबाइल में मिक्सिंग करना चाहते हैं तो एफ एल स्टूडियो मोबाइल आपको प्ले स्टोर में मिलेगी, लेकिन वहाँ पर आपको वहाँ पर कुछ पेमेंट्स जो होते हैं वो पे करने होंगे। और अगर आपको इसको बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना है उसको आप गूगल से डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी, वहाँ से आप लोग सर्च करिएगा जाकर यूट्यूब में कि एफ एल स्टूडियो मोबाइल को फ्री में कैसे डाउनलोड करें, तो बहुत सारी वीडियो आ जाएगी वहाँ पर। जो आपको न्यू आपको डेट देख लेना है कि ये वीडियो कब अपलोड किया गया है, तो वहाँ पर आपको डेट देख लेना है, उसके बाद आप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से। लिंक आपको किसी भी वीडियो अगर आप उसको आप प्ले करेंगे तो उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा वहाँ पर, उस पर आप क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं ईजिली। मैं आपको लिंक दे दूंगा इसका, अगर आपके पास नहीं है तो, और अगर है तो अच्छी बात है, वहाँ पर से आप लोग मिक्सिंग कर सकते हैं। और चलिए मैं आप लोगों को अगले एप्लीकेशन के बारे में बताता हूँ ये कौन सा एप्लीकेशन जो है इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, दूसरा जो एप्लीकेशन है उसका नाम है मोइसेस। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर इसका नाम है मोइसेस। यहाँ पर से ये भी आपको प्ले स्टोर में इजीली मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर सर्च करिएगा प्ले स्टोर में मोइसेस एप्लीकेशन, तो वहाँ पर दे देगा, आराम से वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इस, इस एप्लीकेशन से आप किसी भी सॉन्ग का जो बैकग्राउंड म्यूजिक होता है उसको आप रिमूव कर सकते हैं। वहाँ से मैं आप लोग को भी बताऊँगा इसको किस तरह से यूज करना है। बाकी मैं आप लोगों को पहले बेसिक जो नॉलेज होता हूँ वो दे रहा हूँ। और चलिए मैं आप लोगों को फिर बता देता हूँ अगले एप्लीकेशन जिसका नाम है नरेटर वॉइस। जी हाँ दोस्तों, इससे आप अपने नाम का जो डीजे वॉइस होता है वो बना सकते हैं। जैसे मेरा वॉइस है तूफान डीजे जो बोलता है मेरा सॉन्ग में, आप लोग जाके सुनिएगा तो उसमें बहुत ही अच्छी रिमिक्स करता हूँ और आप लोग सुनेंगे तो आपको पता चल जाएगा वहाँ पर। तो अगर आपको अच्छा लगे तो उसमें भी आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपको सॉन्ग कैसा लगता है वो सुनने में। और चलिए मैं आप लोगों को अगले जो एप्लीकेशन है वो वहाँ पर बता देता हूँ जिसका नाम है आर ए आर। यहाँ पर देख सकते हैं, अगर मैं जो भी ट्यूटोरियल्स दूँगा वहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन से अनजिप करके आप अपने एफ एल स्टूडियो मोबाइल में यूज कर सकते हैं। ये बिल्कुल ईजिली यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आर ए आर एप्लीकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगर आप कुछ डाउनलोड अगर करेंगे जिप फाइल में जो होता है, बाकी सभी जितने भी यूट्यूबर्स जो होते हैं वो आपको जो भी ट्यूटोरियल आपको देते हैं वो जिप फाइल में ही देते हैं। उसको आप अनजिप करने के लिए आर ए आर एप्लीकेशन की बहुत योगदान होता है। यहाँ पर देख सकते हैं इसको, इसको आप लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और कर लीजिएगा इसको। उसके बाद आप लोग को जो एप्लीकेशन है उसका नाम है ई डी जिंग मिक्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों ई डी जिंग मिक्स, ये भी आप लोग को प्ले स्टोर में मिल जाएगा एप्लीकेशन। इसको इससे आप जो सॉन्ग का जो स्पीड होता है जिसको बोलते हैं बीपीएम, उसको आराम से यहाँ पर जाके देख सकते हैं कि कितने स्पीड में जो है सॉन्ग हमारा चल रहा है। उसके बाद उस पर आप एफ एल स्टूडियो में जाके उस पर पैटर्न क्रिएट कर सकते हैं और उसको मिक्सिंग कर सकते हैं आराम से। तो चलिए मैं आप लोगों को आगे जो एप्लीकेशन है उसको बता देता हूँ। तो दोस्तों आगे जो एप्लीकेशन है उसका नाम है, यहाँ पर देख सकते हैं पिक्सेट, जो आपको डीजे सॉन्ग का जो थंबनेल होता है उसको बनाने में काम आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं उसका जो बनाने में काम आएगा बहुत ही अच्छा से ये इरेज करता है इससे पिक्सेट से। मैं आप लोगों को बताऊंगा किस तरह से थंबनेल बनाना है इससे। और उसके बाद ये जो पिक्सल एप्लीकेशन है ये भी आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। इसको भी अगर ये दोनों एप्लीकेशन से आप लोग डीजे थंबनेल बना सकते हैं बिल्कुल ईजिली। और यहाँ पर जो आप लोग को दिखाई दे रहा होगा एक एप्लीकेशन जिसका नाम है यूनिकोड, इससे आप बहुत ही स्टाइलिश में फ़ॉन्ट्स लिख सकते हैं। उसको फ़ॉन्ट्स को कॉपी करके आप अपने डीजे सॉन्ग का जो थंबनेल होता है वो पिक्सल ऐप से ईजिली बना सकते हैं। वहाँ से आप लोग को जो भी फ़ॉन्ट्स होगा मैं आप लोगों को दे दूँगा, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि मुझे कौन-कौन से ट्यूटोरियल आपको चाहिए, तो वो कमेंट करिएगा, मैं आप लोगों को दे दूँगा। और उसके बाद आप लोग को देख एप्लीकेशन उसका नाम है you cut, जिसको अगर आप जो थंबनेल क्रिएट करेंगे पिक्सल ऐप से और जो ऑडियो आप डाउनलोड करेंगे स्टूडियो मोबाइल से, उसको आप को जोड़कर एक वीडियो बना देगा। वीडियो की तरह आप बना, ये जो you cut application है ये आपको बना के दे देगा, जिसको आप इजीली यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हैं अपने सॉन्ग को। तो अगले वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से यूज करना है इसको, और इसको प्ले स्टोर से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ईजिली मिल जाएगा वहाँ पर। और उसके बाद जो हमारा लास्ट एप्लीकेशन आता है इसको आप यूज कर भी सकते हैं और नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं तो बहुत कम ही यूज करता हूँ इसको। इसका नाम है ए वी ई प्लेयर। इसको आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, ये भी यहाँ से आप लोग जाकर बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें कोई मतलब पे, पेमेंट होता है वो नहीं देना होगा। और यहाँ इसमें जो टेम्पलेट वगैरह होता है वो आप यूज करके अपने थंबनेल को बहुत ही क्रिएटिव बना सकते हैं। आप जैसा टेम्पलेट इसमें यूज करेंगे वैसा ही आपका डीजे सॉन्ग का जो थंबनेल होता है वो क्रिएट होगा। और उसके बाद आप यूट्यूब पर अपलोड करेंगे तो उस पर व्यू थोड़ा आने का चांस ज़्यादा बढ़ जाता है, वो स्टाइलिश लगता है देखने में थंबनेल, तो उस पर लोग ज़्यादा क्लिक करके आपके सॉन्ग को सुनते हैं। सो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। और अगर किसी भी प्रकार के आपको कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा।
और आप लोगों को जो भी जानकारी जो होता है वो दूंगा आप लोगों को। और जो भी एफ एल स्टूडियो मोबाइल का जो ट्यूटोरियल्स होते हैं, अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आप लोग को वही सारा जो होता है, मैं जो भी यूज करता हूँ वो सारा का सारा मैं आप लोग को दे दूँगा। और आने वाली वीडियो में मैं आप लोगों को मैं बताऊँगा कि किस तरह से मैं जो पैटर्न होता है वो क्रिएट करता हूँ हार्ड ढोलकी में, और मलाई म्यूजिक का जो भी जो उसमें मैं पैटर्न बनाता हूँ वो किस तरह से क्रिएट करता हूँ, मैं सारा का सारा मैं बता दूँगा आप लोगों को। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।